ज़िंदगी की कठिनाइयों से भाग जाना आसान होता है। ज़िंदगी में हर पहलू इम्तिहान होता है। डरने वालों को नहीं मिलता कुछ ज़िंदगी में, लड़ने वालों के कदमों में जहान होता है। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 11 अक्टूबर और देखेंगे आज के पूरे तेरह करेन्ट अफेयर्स क्वेश्चन। तो आप इस पूरा वीडियो को बहुत ध्यान से देखिए, लास्ट में क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। और इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करें, लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। दोस्तों इसके अलावा मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy का लर्निंग प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए और उसमें Online Study Point सर्च करके फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँ, उस लिंक पर क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पे करेन्ट अफेयर्स की वीडियोस को आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। चैनल को Subscribe जरूर कर लें यदि आप पहली बार विजिट करें, और साथ ही बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको इसी तरह की डेली मॉर्निंग में पाँच बजे करेन्ट अफेयर्स की वीडियोज़ मिलती रहे। दोस्तों वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है, लास्ट तक जरूर देखें वीडियो। पहला क्वेश्चन है, बीपीसीएल किस राज्य में देश का पहला जैव ईंधन संयंत्र स्थापित करेगा? बीपीसीएल यानी भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड, ठीक है। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी ओडिशा में, ठीक है। आपको बता दें भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड यानी बीपीसीएल 2020 तक ओडिशा के बरगढ़ जिले के बॉल सिंह गांव में अपनी दूसरी पीढ़ी यानी टू जी की इथेनॉल जैव रिफाइनरी की शुरुआत करेगा। आपको बता दें कि आधारशिला रखे गए प्रस्तावित संयंत्र में एक हज़ार करोड़ रुपए का निवेश होगा और यह देश का पहला जैव ईंधन संयंत्र है। इसमें चावल के भूसे से इथेनॉल उत्पादन किया जाएगा। आपको बता दें कि रिफाइनरी में लगभग दो लाख टन चावल के भूसे का उपयोग करके प्रतिवर्ष तीन करोड़ लीटर ईंधन ग्रेड इथेनॉल उत्पादित करने की क्षमता होगी और इथेनॉल पेट्रोल के साथ मिश्रित किया जाएगा और ईंधन के रूप में इस्तेमाल किया जाएगा। ठीक है, यहाँ पे अगर बात करें बीपीसीएल की तो फुल फॉर्म आपको बता चुका हूँ, भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड। इसका जो दोस्तों इसके जो वर्तमान चेयरमैन है वो डी राजकुमार, बीपीसीएल के वर्तमान चेयरमैन डी राजकुमार, याद रखिएगा एग्जाम में पूछ लिया जाएगा। साथ ही हेडक्वार्टर है बीपीसीएल का मुंबई महाराष्ट्र में। इसकी स्थापना हुई थी 1976 में। आपको बता दें कि बीपीसीएल तेल शोधक और विपणन करने वाली सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी है, ठीक है। और ये फैक्ट आपको याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। साथ ही ओडिशा के बारे में अगर बात करें दोस्तों, मैं ओडिशा के बारे में आपको मैं कल भी बताया था, लेकिन एक बार फिर रिवाइज कर देता हूँ। ओडिशा की कैपिटल है भुवनेश्वर, गवर्नर हैं गणेशी लाल और सीएम हैं नवीन पटनायक। ओडिशा का प्राचीन नाम था कलिंग, ठीक है। और यहाँ पे सूर्य मंदिर जो स्थित है कोणार्क में, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। लिंगेश्वर मंदिर स्थित है, लिंगराज मंदिर स्थित है ये भुवनेश्वर में, ठीक है। लिंगराज मंदिर ये पूछा जाता है किस राज्य में है, तो भुवनेश्वर ओडिशा में है। और एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में, भारत का सबसे लंबा जो बांध है वो कहाँ है, तो वो ओडिशा में हीराकुंड बांध। नदी भी याद रखिएगा महानदी पर स्थित है, ठीक है। हीराकुंड बांध महानदी परियोजना, महानदी पर स्थित, ठीक है, हीराकुंड बांध परियोजना। इसके अलावा सिमलीपाल अभ्यारण्य जो है ओडिशा में स्थित है। एक और क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है, खारे पानी की सबसे बड़ी तटीय झील कौन सी है? चिल्का झील, चिल्का लेक ओडिशा में स्थित है, ठीक है। और भारत का चावल अनुसंधान संस्थान, ठीक है, ये कहाँ स्थित है? कटक ओडिशा में। ये भी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, भारत का चावल अनुसंधान संस्थान कटक ओडिशा में है, ठीक है। तो आप इस सारे फैक्ट को नोट जरूर किया करें अपने नोट्स में, बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं।
और यदि वीडियो अच्छा लगेगा तो प्लीज़ लाइक जरूर करें दोस्तों। प्लीज़ पाँच छः घंटे लगते हैं ऐसी वीडियोस तैयार करने में, बहुत मेहनत लगती है, इसलिए टारगेट इक्कीस हज़ार लाइक्स का, फटाफट वीडियो लाइक करके और प्लीज़ आज ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें अपने वीडियो को, इतना ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि बहुत कम व्यूज़ आ रहे हैं। आप लोग मेरी मेहनत को आप लोग उतना बराबर नहीं फॉलो कर रहे हैं दोस्तों, प्लीज़ आज सपोर्ट ज़रूर करिएगा चैनल को। अगला क्वेश्चन है, युवा ओलंपिक खेलों में स्वर्ण जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बन गई हैं? युवा ओलंपिक गेम्स में गोल्ड जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बन गई हैं? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी मनु भाकर। ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसको याद रखिएगा, आगामी एग्जाम जरूर पूछा जाएगा। आपको बता दें सोलह वर्षीय शूटर जो है मनु भाकर युवा ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय जो है तो महिला बन गई हैं, ठीक है। आपको बता दें कि अर्जेंटीना के ब्यूनस आयर्स में दो हज़ार अठारह का युवा ओलंपिक खेल महिलाओं की 10 मीटर एयर पिस्टल स्पर्धा में भाकर ने 236.5 स्कोर के साथ, यानी 236.5 स्कोर के साथ जीत हासिल की। और वेट लिफ्टर जेरेमी लालरिनुंगा युवा ओलंपिक स्वर्ण जीतने वाले पहले भारतीय बने। मैंने आपको कल क्वेश्चन बताया था, ठीक है, तो भी आपको याद रखना। बात करें अर्जेंटीना की तो अर्जेंटीना कैपिटल दोस्तों ब्यूनस आयर्स, करेंसी है अर्जेंटीना पेसो। और युवा ओलंपिक गेम्स का 2018 का जो शुभंकर दोस्तों मैस्कट जिसे कहते हैं ये पांडी, ठीक है, ये आपको याद रखना है, एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। और बात करें अगर मनु भाकर की दोस्तों तो ये झज्जर हरियाणा की प्लेयर हैं और राष्ट्रमंडल खेल में यानी कॉमनवेल्थ गेम्स 2018 में 10 मीटर एयर पिस्टल स्पर्धा में इन्होंने जो है तो आ, आ, गोल्ड मेडल जीता था, ठीक है। राष्ट्रमंडल खेल दो हज़ार अठारह में दस मीटर एयर पिस्टल स्पर्धा में गोल्ड मेडल जीता था। तो युवा ओलंपिक गेम्स स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बन गई है? मनु भाकर। और मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ युवा ओलंपिक गेम्स के बारे में कि इसकी शुरुआत हुई थी ग्रीस में समर और युवा ओलंपिक गेम्स 2010 सिंगापुर में, और शीतकालीन विंटर युवा ओलंपिक गेम्स की शुरुआत हुई थी 2012 ऑस्ट्रिया में। ओलंपिक गेम्स के बारे में तो मैं आपको कई बार बता चुका हूँ। प्राचीन ओलंपिक खेलों की शुरुआत हुई थी सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व में। आधुनिक ओलंपिक आपको याद रखना है इसकी शुरुआत हुई थी अठारह सौ छियानवे में, ठीक है, 1896 में हुई थी। और इसकी शुरुआत किया था इन्होंने आधुनिक फ्रांस के पियरे डी कुबर्टिन ने, ठीक है। और अगला ओलंपिक कहाँ पे होगा 2020 का? जापान की राजधानी टोक्यो में होगा, ठीक है। तो ये सारे फैक्ट आपको याद रखना है, अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। उसके अलावा यदि आप रेलवे ग्रुप डी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए एल बुक पब्लिशर द्वारा रिवीजन नोट्स तैयार किए गए हैं। मात्र थर्टी रुपये की बुक है। वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करके परचेज कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड, गोवा अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह में कौन सा राज्य साझेदार राज्य होगा? तो गोवा अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह में झारखंड, झारखंड जो है साझेदार राज्य होगा। यहाँ पे मिस्टेक हो गई, झारखंड ऑप्शन नहीं है तो सॉरी, ये आपको झारखंड याद रखना, ठीक है। आपको बता दें कि नवंबर 2018 में आयोजित होने वाले गोवा अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव साझेदार के रूप में झारखंड के साथ शुरू होगा। और आपको बता दें कि रांची में सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के सचिव जो हैं श्री अमित खरे और झारखंड के मुख्य सचिव सुधीर त्रिपाठी के बीच बैठक में निर्णय लिया गया है। और आपको बता दें कि इससे झारखंड राज्य सरकार द्वारा घोषित अपनी संस्कृति और अनुकूल फिल्म निर्माण प्रोत्साहनों को प्रदर्शित करने की अनुमति प्राप्त होगी। और झारखंड के हर जिले में सामुदायिक रेडियो स्टेशन खोलने का फैसला किया गया था। बात करें दोस्तों झारखंड की, तो झारखंड की कैपिटल क्या है? रांची है।
ठीक है, और मुख्यमंत्री हैं यहाँ पे रघुवर दास, ठीक है, और राज्यपाल कौन है? द्रौपदी मुर्मू झारखंड के। और झारखंड से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन पूछे जाते हैं। प्रचुर मात्रा में खनिज उत्पादन कारण जो तो भारत का रूर कहा जाता है। और बेतला राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? झारखंड में। हुंडरू जलप्रपात ये भी झारखंड में स्थित है। तो ये फैक्ट आपको झारखंड से रिलेटेड याद रखना है, ठीक है। और गोवा के बारे में बताएं तो गोवा की राजधानी है दोस्तों पणजी, और गोवा के वर्तमान गवर्नर है मृदुला सिन्हा, सीएम है मनोहर पर्रिकर। और गोवा तो बहुत बेसिक क्वेश्चन पूछा जाता है कि क्षेत्रफल के हिसाब से भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है, तो वो है गोवा, ठीक है, क्षेत्रफल की दृष्टि से। और सब सबसे बड़ा राज्य कौन सा है क्षेत्रफल की दृष्टि से? राजस्थान है, ठीक है, कंफ्यूज मत होना। चलिए, तो गोवा अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह में कौन सा राज्य साझेदार राज्य होगा? ये होगा झारखंड। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, किस देश के पासपोर्ट को दुनिया का सबसे शक्तिशाली नामित किया गया है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी जापान। आपको बता दें कि हेनली पासपोर्ट इंडेक्स 2018 के अनुसार जापान के पासपोर्ट को दुनिया में सबसे शक्तिशाली नामित किया गया, ठीक है, और यह सिंगापुर से आगे निकल गया है। आपको बता दें कि जापान ने हाल ही में म्यांमार के लिए वीज़ा मुक्त पहुंच प्राप्ति की है और जापानी नागरिकों के पास अब दुनिया भर में 190 गंतव्यों गंतव्यों का वीज़ा मुक्त या वीज़ा आगमन पहुंच है। और इसमें बात करें भारतीय पासपोर्ट ने वीज़ा मुक्त या वीज़ा ऑन आगमन पहुंच साठ गंतव्यों तक पहुंच के साथ साठवें स्थान हासिल किया, ठीक है। इसमें इंडिया कोई बात करें तो इंडिया की रैंकिंग इसमें एट्टी वन, ठीक है, इक्यासीवीं रैंकिंग है। और इसमें जो आपको बता दें कि Henley passport index power ranking में शीर्ष तीन देश दो हैं। फर्स्ट नंबर पर जापान, सेकंड नंबर पर सिंगापुर, ठीक है, थर्ड नंबर पर है जर्मनी, फ्रांस, दक्षिण कोरिया। तो किस देश के पास पासपोर्ट, किस देश के पासपोर्ट को दुनिया का सबसे शक्तिशाली नामित किया गया है? ये किया गया है जापान को, और इंडिया का इसमें स्थान है एट्टी वन, इक्यासीवां स्थान है। जापान की राजधानी है टोक्यो, जापान के पीएम है शिंजो आबे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, हाल ही में पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई का चीफ किसे नियुक्त किया गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका दोस्तों ऑप्शन ए जनरल असीर मुना मुनीर, ठीक है, option A general Asim Munir. आपको बता दें कि पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी आईएसआई के नए चीफ जनरल असीम मुनीर नियुक्त किए गए हैं, ठीक है, असीम मुनीर। तो ये आपको फैक्ट याद रखना है। पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद, यहाँ के जो प्रेसिडेंट है आरिफ अलवी हाल ही में नियुक्त हुआ है हुए हैं, और पीएम है इमरान खान। और अभी पाकिस्तान गौरी बैलिस्टिक मिसाइल का भी सफलतापूर्वक परीक्षण किया, तेरह हज़ार किलोमीटर इसकी मारक क्षमता है। तो ये भी आपको फैक्ट याद रखना है। और पाकिस्तान की करेंसी है पाकिस्तानी रुपया। पाकिस्तान जो शब्द है इसके जो जन्मदाता है चौधरी रहमत अली, कई बार एग्जाम में पूछ लेता है, ठीक है। तो हाल ही में पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई का नया चीफ किसे नियुक्त किया गया? जनरल असीम मुनीर को।
क्वेश्चन नंबर सिक्स है, हाल ही में भारतीय वायुसेना द्वारा लॉन्च की गई मोबाइल हेल्थ एप्लीकेशन का क्या नाम है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी मेड वॉच। आपको बता दें कि भारतीय वायुसेना ने हाल ही में मेड वॉच नामक मोबाइल हेल्थ एप्लीकेशन लॉन्च किया है और इस ऐप पर यूजर्स को फर्स्ट एड यानी स्वास्थ्य तथा पोषण संबंधी जानकारी मिलेगी, ठीक है। और बात करें अगर भारतीय वायुसेना की, तो इसकी स्थापना हुई थी 8 अक्टूबर 1932 को। 8 अक्टूबर 1932 1932 को इसकी स्थापना हुई थी भारतीय वायुसेना की। वर्तमान में भारतीय वायुसेना के एयर चीफ मार्शल हैं B S Dhanoa. B S Dhanoa वर्तमान में एयर चीफ मार्शल ने, ये आपको याद रखना है। और प्रतिवर्ष आठ अक्टूबर को ही भारतीय वायुसेना दिवस भी मनाया जाता है, ठीक है दोस्तों। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन्थ है, निम्नलिखित में से किस कंपनी को हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय सामाजिक सुरक्षा संघ यानी I S S A के गुड प्रैक्टिस अवार्ड प्रदान किया गया है? करेक्ट आंसर इसका option B E S I C. E S I C का फुल फॉर्म क्या है? एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस कॉरपोरेशन, ठीक है, एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस कॉरपोरेशन। आपको बता दें कर्मचारी राज्य बीमा कॉरपोरेशन अंतर्राष्ट्रीय सामाजिक सुरक्षा संघ गुड प्रैक्टिस अवार्ड प्रदान किया गया है, ठीक है। तो ये आपको फुल फॉर्म याद रखना है। क्वेश्चन नंबर एट्थ है, युवा ओलंपिक 2018 में लड़कियों के 44 किलोग्राम वर्ग में जूडो में किस खिलाड़ी, किस भारतीय खिलाड़ी ने रजत पदक जीता है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी तबाबी देवी, ठीक है। आपको बता दें तबाबी देवी थोंगजम ने युवा ओलंपिक 2018 में लड़कियों के 44 किलोग्राम वर्ग में जूडो में रजत पदक जीता है। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने सऊदी अरब के किस वरिष्ठ पत्रकार की गुमशुदगी पर चिंता जताई है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए जमाल खशोगी, ठीक है। आपको बता दें कि अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने सऊदी अरब के वरिष्ठ पत्रकार जमाल खशोगी की गुमशुदगी पर चिंता जताई, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेंथ है, हाल ही में किस वैश्विक संस्था द्वारा किए गए सर्वेक्षण में बताया गया है कि कोका कोला तथा नेस्ले सबसे अधिक प्लास्टिक प्रदूषण फैलाने वाली कंपनियाँ हैं? करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी ग्रीन पीस। आपको बता दें ग्रीन पीस द्वारा प्लास्टिक प्रदूषण पर एक हालिया रिपोर्ट जारी की गई है। रिपोर्ट के अनुसार कोका कोला, पेप्सिको और नेस्ले विश्व भर में सबसे अधिक प्लास्टिक कचरा फैलाती हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ है, intergovernmental panel of climate change यानी आईपीसीसी की हालिया रिपोर्ट के अनुसार 2030 तक दुनिया का तापमान कितना बढ़ जाएगा? करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन ए 1.5 डिग्री। आपको बता दें कि आईपीसीसी यानी intergovernmental panel of climate change द्वारा जारी रिपोर्ट में चेतावनी दी गई है, ग्रीन हाउस गैसों के मौजूदा उत्सर्जन स्तर को देखते हुए 2030 तक दुनिया का तापमान 1.5 डिग्री तक बढ़ जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है, सड़क परिवहन मंत्रालय द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार भारत में प्रत्येक घंटे कितने लोग सड़क हादसों में मारे जाते हैं? करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन डी सत्रह। सड़क परिवहन मंत्रालय की इस रिपोर्ट के अनुसार सड़क दुर्घटनाओं में पिछले एक, एक साल में एक लाख सैंतालीस हज़ार नौ सौ तेरह मारे गए और चार लाख सत्तर हज़ार नौ सौ पचहत्तर लोग घायल हुए हैं और प्रत्येक घंटे में सत्तर लोगों की अनुमान अनुमानतः मौत हुई है।
क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, हाल ही में किसे संयुक्त राष्ट्र यूएन में अमेरिका की राजदूत पद से इस्तीफा दे दिया है? करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन सी निक्की हेली ने। आपको बता दें संयुक्त राष्ट्र यूएन में अमेरिका की राजदूत निक्की हेली ने इस्तीफा दे दिया है और अमेरिकी मीडिया के अनुसार राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने इसे स्वीकार भी कर लिया है। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी निक्की हेली। अब देख लेते हैं लास्ट वीडियो का आंसर। मैंने क्वेश्चन पूछा, अर्थशास्त्र इकोनॉमिक्स नोबेल पुरस्कार दो हज़ार अठारह किसे दिया गया? करेक्ट आंसर था ऑप्शन डी, ऑप्शन ए और बी यानी विलियम डी नॉर्डहास और पॉल एम रोमर को। सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था। अब देख लेते हैं आज का सवाल, आज का क्वेश्चन क्या है, युवा ओलंपिक खेलों के इतिहास में भारत के पहले स्वर्ण पदक विजेता कौन बन गए हैं? यदि आपने कल की वीडियो देखी होगी तो आपको आंसर पता होगा। प्लीज़ कमेंट जरूर करिएगा दोस्तों, यदि आपने कल की वीडियो नहीं दी, जस्ट यहाँ पे प्ले होगी, जरूर देख ले। उसके साथ साथ नोबेल प्राइज़ यदि आप पूरा ट्रिक के माध्यम से याद करना चाहते हैं तो वीडियो यहाँ पे आएगी जस्ट अभी, उस पर क्लिक करके देख सकते हैं। उसके अलावा आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर बहुत सारी वीडियोज़ भी करेन्ट अफेयर्स रिलेटेड देख सकते हैं, ठीक है। और आई बटन पे भी जो वीडियो आपको आती हैं, लिंक आता है, उस पर भी क्लिक करके आप देख सकते हैं। और इस वीडियो को प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, प्लीज़ लाइक ज़रूर किया करें। टारगेट याद रखिए किससे लाइक, फटाफट वीडियो लाइक ज़रूर कर दें और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ दोस्तों, आपको आगामी एग्जाम के लिए all the best, thank you, take care, bye bye, जय हिंद, जय भारत।